हेलो एबरीवन, शिफ शक्ती चैनल में आप सबका स्वागत है आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो इनर यूनियन को बनाऊंगी आपको क्या फिजिकल सिम्टम्स मिलते हैं, आपके अंदर क्या चेंजिस आते हैं ठीक है, उसके उपर ये वीडियो रहेगी देखिए अगर आपका इनर यूनियन हो गया है, तो आप ये समझ जाये कहीं न कहीं आपका जिवाइन से यूनियन हो गया है, आपका डिवाइन यूनियन हो गया है क्योंकि आपका इस 3D वर्ड में यूनियन होने से पहले आपका जिवाइन यूनियन होता है आपका 5D में union होता है या मैं यह कहूँ 5D में आप हमेशा unite रहते हो बट कुछ blockage issue ऐसे होते हैं जिसकी वज़े से आप यह feel नहीं कर पाते हो जब आपके issue blockage heal होना start हो जाते हैं आप खुद को heal कर लेते हो आप खुद को 5D में अपने partner के साथ खुद को unite feel करते हो union में feel करते हो कि आप union में आ चुके हो अब आप 3D में उनके साथ हो या नहीं हो वो कहीं और हैं किसके साथ हैं आपको इन सब चीजों से फर्क पढ़ना पूरी तरीके से बद्ध हो जाता है ठीक है तो हम आज बात करेंगे inner union की inner union क्या है मतलब आपका खुद से union हो जाना आपको ये जर्णी खुद से मिलाने आती है जिस दिन आप ये feel कर लेते हो आपने खुद को पा लिया मतलब universe को पा लिया divine को पा लिया क्योंकि जब तक आप बहुती ज़्यादा low energy में होते हो low vibration में होते हो को heal करते हो ये जो सारी sign है वो मैं आपको बताऊंगी ये सारी sign आपको मिलना start हो जाए आप समझ जाना कि आपका inner union हो चुका है ठीक है तो बात करते हैं सबसे पहले जब आपका inner union हो जाता है सबसे पहले आप gratitude की energy में आ जाते हो आपके साथ अच्छा हो रहा है तो बुरा हो रहा है तो आप totally surrender होते हो divine को ठीक है आप gratitude देना कभी नहीं भूलते हो judge नहीं करते हो universe को divine को या आप जिसको भी मानते हो ठीक है आप बिल्कुँ surrender होते हो आपके साथ जो भी कुछ हो रहा होता है आप यही कहते हो कि जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है और जो होगा वो भी अच्छे के लिए होगा इश्वर मेरे साथ है अभी तक कि इसपर ने मुझे सपोर्ट किया है आगे भी वो सपोर्ट करेगा और कुछ भी मेरे साथ गलत नहीं होने देगा ये सबसे पहले साइन है आपका जिवाइन यूनियन हो चुका है नेट्स साइन है आप यह एक्सपीरियन्स करोगे आप इनर पीस को mental पीस को जोई की फूल मतलब ऐसे एनलजी में रहना पी स्टार्ट कर दोगे आप बहुत ज़्यादा mental peace feel करोगे inner peace feel करोगी joyful वाली energy में रहोगे मतलब high vibration में रहोगे आप पहले जहां आप बहुत ही जदा low vibration में रहते थे 80 से 90% low vibration में only 10% आप high vibration में रहते थे बट अब आप 80 से 90 और 90 से 95% या 99% आप high vibration में रह रहे हो आपके आस पास की परिस्तितियां कितनी भी बुरी हो आपको effect नहीं कर रही है आप trigger नहीं हो रहे हो then आप समझ जाना कि अब आपका divine union हो चुका है आपका inner union कहीं ना कहीं आपने achieve कर लिया है ठीके ये दूसर positive sign है थर्ड sign ये है you are trigger almost healed आप जो अभी तक बहुत ही जल्दी जल्दी trigger हो रहे थे अपनी family से अपने counterpart से अपने thoughts से अब यहां नहीं आप अपने thoughts से trigger होगे नहीं अपनी family से trigger होगे नहीं अपने counterpart से trigger होगे ये भी positive sign है अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है इस time में आप समझ जाओ आपने inner union कहीं ना कहीं अचीव कर लिया है या आप अचीव करने वाले हो ठीक है next है आपका inner child wounds almost healed आपका inner child issue या childhood trauma जो आपको बार बार effect कर रहा था या बार बार आपके present time को बहुत ज़्यादा effect कर रहा था आपको past की बाते बहुत ज़्यादा effect कर रहे थे आपका past relationship या past trauma आपको बहुत ज़्यादा परिशान कर रहा था अब वो चीजे आपको बिल्कुल भी trigger नहीं कर रही है अगर mind में आप भी रही है याद भी आ रही है तो आप उसको बिल्कुल भी आप trigger नहीं हो रहे है या आप उसको हस कर ले रहे हो कि यार मैंने ऐसा क्या था बताओ मैं क अगर ऐसा नहीं होता तो मैं कुछ लड़ नहीं कर पाती कुछ सीख नहीं पाती मतब अब यह सारी पास्ट की चीज़े चाइल्ड ट्रॉमा अब आपको एफेक्ट करना बिल्कुल बंद कर देगा चीक है नेक्स्ट है आपका आपका जो आपके परसिंग के साथ कंवर्शेशन है आपका 3D में उनका कंवर्शेशन आपसे चल रहा है या नहीं चल रहा है आप नो कॉंटेक्ट जोन में हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा बट आपकी टैलीपैथी बहुत जादा स्ट्रॉंग होगी बहुत ज़्यादा लव एनरजी में बहुत ही पॉजिटिव एनरजी में मतलब आप दोनों ऐसे बात करोगे जैसे वो आपके आमने सामने हैं आप कुछ खा रहे हो तो आप साथ में बात कर रहे हो ठीक है आप सो रहे हो तो साथ में बात कर रहे हो आप कहीं जा रहे हो कहीं आप office में भी बैठे हो कहीं भी हो आप उनसे ऐसा फिल करोगे कि आप दोनों आमने सामने हो या आप दोनों की conversation बिल्कुल ऐसे चल लिए जैसे आप 3D में किसी person से सामने बैठ कर करते हैं ठीक है यह एक strong sign है कि आपका inner union हो चुका है next है आपका आप unconditional love feel करोगे यहाँ पर कोई भी condition नहीं होगी लव की कि आप ऐसे दिखते हो आपका physical appearance ऐसा है आपका complexion ऐसा है आपके पास पैसा नहीं है या आपके अंदर ये कमी है नो आप अपने DM को या अपनी DF को judge करना बंद कर दोगे वो जैसे भी है आप उनको accept करोगे अगर वो third party में भी उनको third party के साथ भी आप accept करोगे ठीक है या उनसे कोई भी mistake हुई है कोई भी गलती की है उन्होंने आप उनको forgive कर दोगे easily ठीक है उन बातों को पकड़ कर नहीं बैठ होगे एकदम pure love feel करोगे आप ठीक है ये सारे sign अगर आपको दिख रहे हैं then आप हैं किसके साथ है मतलब आप अब उनको अपने अंदर ही feel करोगे खुद को complete feel करोगे आपको लगेगा कि मैं complete हो चुकी हूँ मैं अब बाहर की चीजarny के पीछे नहीं भाग रही हूँ धीयम के पीछे नहीं भाग रही हुँ खुद के साथ ही खुश हूँ खुद की ही company enjoy कर रही हूं तीखे खुद को ही वैल्यूड दे रही है आप खुद को सर अलब कर रही है और बहुत ही जदा हाई वाई principle में हैं है बहुत ही प्योड एनर्जी आपको फिल हरी है love vibration आपको बहुत ही जदा अपने अराॉंड फिल हो नेक्स्ट आपका 3D से 4D में 4D से डारेक्ट 5D, 3D से आपका 5D में कहीं न कहीं consciousness आपकी shift हो चुकी है, ठीक है, आपका higher consciousness आप पड़ता जा रहा है, आपको consciousness पे बहुत ज़्यादा clarity मिल रही है, आप बहुत ज़्यादा positive होते जा रहे हैं, यह sign है कि आपका inner union हो चुका है, ठ करोगे, बहुत ज़्यादा mentally, physically, emotionally, spiritually बहुत ज़्यादा balance फील करोगे, और mental peace आपको emotionally आप इतना ज़्यादा weak नहीं होगे, ऐसा लगेगा जो चीजे पहले आपको बहुत ज़्यादी trigger करती थी, आप बहुत ज़्यादी रो जाते थे या दूसरों की बातों में आ जाते थे आप yes और no नहीं बोल पाते थे, हर बात में हाँ बोलتे थे, चाहिए वो सही होती थी या गलत होती थी ठीक है, आपको पसंद नहीं होती थी वो बाती तब भी आप हा बोलते रहते थे, बट आब ये चीज़े बिलकुल भी नहीं होगे आपके साथ, आप बिर्कुल अपने आपके साथ है, divine आपके साथ है ये चीज़े आपके साथ होना स्टार्ट हो चुकी है, then आप समझ आना आपका inner union हो चुका है आपने inner union अचीव कर लिया है ठीके next आप बहुत ही ज़्यादा attractive लगने लगोगे, जब आपके ascension process चल रहा होता है, या जब आप बहुत ही ज़्यादा wounded होते हो, आपके अंदे issue blockage होते है, then आप उस ताइम बहुत ज़्यादा unattractive दिखते हो, अपनी age से बहुत ज़्यादा बड़े दिखते हो, ठीके dark circle दिखना या racist दिखना चेहरे पर, या skin बहुत ज़्यादा dull दिखना, या बहुत ज़्यादा ठके ठके से रहना, ऐसा feel होगा, बट जब आपका inner union हो जाता है, then आप high vibration में पहुँचाते हो, मतलब कही ना कहीं, आप 5D में shift हो चुके हो, ठीके आपकी consciousness कही ना कहीं 5D में shift हो चुकी है, तब आप बहुत ज़्यादा attractive नजर आने लगोगे, और ये चीज आप ही नहीं, आपके आसपास के लोग भी आपके अंदर notice करेंगे, और वो आपसे बोलेंगे भी कि आपका कुछ भी, कुछ भी हो सकता है, कोई बोलेगा आपकी eyes बहुत ज़्यादा attractive दिख रहे हैं, आपके hair बहुत ज़्यादा attractive दिख रहे हैं, याप बहुत ज़्यादा attractive दिख रहे हैं, आपकी voice बहुत ज़्यादा attractive है, ये सारे आपको compliment मिनना start हो जाएंगे, लोग आपको appreciate करना start कर देंगे, ऐसा होने लगेगा आपके साथ, then आप समझ जाना, आपका divine union हो चुका है, आपने inner union कहीं न कहीं अच्छीव कर दिया है, ठीक है next है, आपका जैसा कि अभी मैंने जो point पता है, आपकी eyes में बहुत ज़्यादा shine आ जाएगी, आपके hair में बहुत ज़्यादा shine आ जाएगी आपके चेहरे पर एक glow divine beauty नजर आएगी, आप चाहें कैसे भी दिखते हो आपका complexion कैसा भी हो आपकी height कैसी भी हो आपकी age, आप किसी भी भी age में हो आप बिल्कुल अगर 100 लोगों के बीच में भी बैठे हो, 50 लोगों के बीच में बैठे होगे, आपका aura बहुत ज़्यादा high होगा बहुत ज़्यादा positive होगा बहुत ज़्यादा shine कर रहा होगा लोग ज़्यादा से ज़्यादा आपको notice करेंगे, कुछ ना कुछ आपके अंदर अलग दिखेगा, ठीक है? ये सब चीजे बताती हैं कहीं ना कहीं आप universe से direct connect हो चुके हो आपका universe से connection बहुत ज़्यादा strong हो चुका है आपका divine union हो चुका है मतलब आपका खुछ से union होना divine से union होना अपने inner dmdm balance कर लेना या inner dmdm का union होना ठीक है? ये सब चीजे बताती हैं कहीं अब आप inner union में आ चुके हो next है आपका आपकी health बहुत अच्छी रहने लगेगे आप बहुत ज़्यादा consciousness पे आपको बहुत अच्छी से समझ सकोगे कि आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है क्या आपकी body के लिए सही है क्या गलत है कौन सा healthy food है कौन सा unhealthy food है यह सब चीज़े आप बहुत ज़्यादा notice करने लगोगे खुद को लेकर awareness में रहोगे यह सब sign अगर आपको मिल रहे है अपनी journey में आप समझ जाना आपने inner union अचीव कर लिया है next है आपको अपने partner की जगे कहीं भी जा रहे हो और आप बहुत ज़्यादा positive फिल कर रहे हो यह sign भी है कि आप अब inner union में आ चुके हो ठीक है यह सारे sign आपको बताते हैं कि आपने inner union अचीव कर लिया है या भी आपको यह sign नहीं मिल रहे है 50% पर अगर आपके साथ हो रहा है आप समझ जाना आगे आने वारे time में यह सारे sign आपको मिलने लगेंगे और यह मिलेंगे तो आप समझ जाना आपका inner union हो चुका है ठीक है और आपका सबसे ज़्यादा strong connection universe से होगा divine से होगा यह आप जिनको भी मानते हैं शिव शक्ति को मानते हैं आपका इतना भरूसा हो जाएगा उनको कितनी भी कठिन परिस्तितियां हो आप डगमगाएंगे नहीं ठीक है ऐसा नहीं होता कि आप आप यह सारे issue blockies हील कर लिए हैं यह बहुत ही ज़्यादा आपने खुद को balance कर लिए तो आपकी life में आप कठिन परिस्तितियां नहीं ही आएंगी वो भी आएंगी बट आप डगमगाओगे नहीं बिल्कुल भी ठीक है आप खुद से connect होगे सीधर direct universe से connect होगे आप question अपना put up करोगे उधर से answer आपको मिलेगा आपको रास्ता दिखाया जाएगा कि आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है इसके पीछी का reason क्या है तो ये सब चीजे आपको बहुत ज़्यादा strong बनाने लगती है और यही है आपका inner peace mental peace आप joyful के energy में रहते हो blissful के energy में रहते हो totally divine को surrender रहते हो gratitude के energy में रहते हो और ये सब बताते हैं कि अब आपने अपना inner union achieve कर लिया है और जब आपका inner union हो जाता है आपका 3D में आपका partner से union हो रहा है नहीं हो रहा है या वो कहाँ है, कहाँ नहीं है ये फरक नहीं पड़ता है आपको पूरा faith हो जाता है कि जब मेरा 5D में union हो चुका है inner union हो चुका है तो 3D में भी union होना ही होना है आप बिल्कुल भी desperate नहीं होते हो अपने partner को लेकर अपने union को लेकर और नहीं बहुत ज़्यादा obsessed होते हो तो ये सब sign अगर आपको मिल रहे हैं आप समझ जाना आपने inner union अचीव कर दिया है ठीक है next है आपका आपको हमेशा एक inner peace वाली energy में रोगे मतलब मुस्कुराते रोगे आपके चेहरे पे एक मुस्कान एक naturally आने लगेगी अभी तक आप बहुत ज़्यादा desperate रहते थे sad के energy में रहते थे anxiety, stress, past को लेकर परिशान होना, future को लेकर परिशान होना, fear की energy से deal करना, ये सब चीज़े vanish होना, start हो जाती है विल्कुल vanish हो जाती है आपके mind से ये सब negativity release हो जाती है आप एक अंदर से happiness feel करते हो एक जो होती है ना pure smile या pure हसी जो दिल से आती है दिल से आप connect होते हो जब आपके साथ ऐसा होता है तब आप समझ जाना कि आपका inner union हो चुका है और ये बहुती खूबसूरत एहसास होता है खूबसूरत मैं शब्दों में नहीं बता सकती आप लोग अगर इस energy में होंगे आप समझ सकते हैं कि कितना अच्छा फिल होता है अभी तक आप दूसरों से लव लव के लिए बहुती ज़्यादा दूसरों पर depend थे या लव के लिए दूसरों के पीछे भाग रहते हैं बट अब आपको value समझ में आ रही है self love की unconditional love की forgiveness की ठीक है और ये सब चीज़े आपको कहीं न कहीं heart से connect करती है आपका heart chakra कहीं न कहीं balance होता है तो ये सारे sign अगर आपको मिल रहे हैं आपका inner union हो चुका है और आप बिल्कुर tension free रहे हैं जब आपका inner union हो next है आप self love को अपने अंदर feel करना start कर दोगे unconscionable love को अंदर ही feel करना start कर दोगे मतलब आपके चहरे पे एक अलगी smile नजर आएगे बहुँ ज़्यादा attractive smile होगे आपके आप उसे खुद connect होगे आपको लग रहा होगा कि हाँ ये मेरे अंदर की एक real smile है true smile है अभी तक आप fake smile लेकर घूम रहे थे दूसरों को खुश करने के लिए बस हस दिया करते थे बट अब ऐसा नहीं होगा ये जो smile होगे एकदम divine से connect होगी आप खुद को एक अलगी vibration में लेकर जाओगे ठीक है जब आपका divine union हो जाता है जब आपका inner union हो जाता है ठीक है next sign है आपका आप दूसरों की help करने के बारे में बहुत जादा सोचने लगते हो मतलब दूसरों को देने के बारे में बहुत जादा सोचते हो आपके अंदर से अगर ये thought आने लगे ये आपके soul से voice आने लगे कि हाँ मुझे दूसरों की उसरे जो आप समस्ट जाना किए आपका inner union का साइन और यह बहुत कशा साईन है तो मिलते हैं तो आप समझ चाहिए कि आपका oh छुका है ए कल्istat में मैं फेल मी लूँगी तब तक अपना ध्यान रखिए खुश रहिए स्वास्त रहिए